एस में आपका स्वागत है। देखते हैं exercise 1J। तो पहला सवाल कह रहा है निम्नलिखित में से परिमेय संख्याएं छांट कर लिखिए। तो देखिए पाई रूट तीन, तो रूट तीन क्या है, अपरिमेय संख्या है, यानी ये परिमेय संख्या नहीं है, तो हमको परिमेय संख्याएं छांट कर लिखना है। और परिमेय संख्या क्यों नहीं है, क्योंकि रूट तीन का जो मान होता है वो फिक्स नहीं होता, एक पॉइंट सात तीन दो फिर डॉट डॉट डॉट, ठीक। और अब देखिए ये परिमेय संख्या है या नहीं, तो देखिए ऐसे अगर हम बात करें तो पाई एक अपरिमेय संख्या होती है, ठीक, लेकिन अगर उसका मान बाईस बटे सात रखते हैं तब वो हमारी परिमेय संख्या हो जाती है, या एक प्रकार से हम बटे में लिखा है तीन, यानी हमारा परिमेय संख्या है, क्योंकि बाईस बटे सात को देखिए परिमेय भी कहा जाता है, अपरिमेय भी कहा जाता है। परिमेय कब कहा जाता है, जब बाईस बटे सात यानी फिक्स मान रखा जाता है, ठीक। अब देखते हैं इसको जब हम चेंज करेंगे तो यानी ये परिमेय संख्या है बाईस बटे यानी पाई बटे तीन, और ये बाईस बटे सात तो है ही। अब देखते हैं तीन रूट चार, तीन रूट चार समझिए, तीन लिखा है गुणे रूट चार यानी चार का वर्गमूल निकल जाएगा। अगर यहाँ पर पाँच लिखा होता तो अपरिमेय होता है, अब इसका होता है दो, यानी टोटल आ गया छः, यानी ये हमारा क्या है परिमेय, ठीक। तो हमको छः तो लिखना नहीं, हमको सवाल के रूप में जो लिखा है उसी को लिख देना है। ये परिमेय, ये परिमेय, ये परिमेय। फिर बात करते हैं इसको, देखिए इसको जब हम चेंज करेंगे तो चार जक्कू सोलह, सोलह एक सत्रह बटे चार और वर्गमूल का निशान का, तो ये चार तो हमारा बाहर आ जाएगा यानी एक बटे दो, और अंडर रूट में सत्रह रह जाएगा, जो कि एक क्या है अपरिमेय है, अर्थात ये संख्या हमारी क्या है अपरिमेय, इसको छोड़ देंगे। ये जो दो पॉइंट तीन है ये हमारी परिमेय है, क्यों, क्योंकि अगर हम इसका पॉइंट हटाएंगे तो नीचे दो जीरो आ जाएंगे, ठीक, पॉइंट हटाने के बाद, यानी ये क्या है हमारा परिमेय। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की, रूट चार, रूट पॉइंट चार, चार पाँच में अपरिमेय संख्या लिखिए। तो अपरिमेय संख्या देखिए चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, ये तो परिमेय है ही, ये भी परिमेय है क्योंकि इसके बटे में एक एक लिख सकते हैं। इसको देखिए क्यों अपरिमेय है, लिखा अपरिमेय संख्या बताओ, तो अपरिमेय संख्या जो है हमारी ये है पॉइंट चार का वर्गमूल, ठीक। अब देखिए कैसे, क्योंकि जब इसको पॉइंट चार लिखा, पॉइंट हटाया, नीचे दस आ गया, तो ऊपर चार का तो वर्गमूल निकल कर बाहर आ जाएगा और बट्टे में बचेगा एक बटे दस, जो कि क्या है अपरिमेय संख्या है, बटे दस, ठीक। अब देखिए निम्नलिखित संख्याओं में अपरिमेय परिमेय संख्या छाटिए, तो परिमेय कौन कौन सी, ये हमारी अपरिमेय है, ध्यान रखना, क्यों, क्योंकि अभी इससे पहले यहाँ पर बता चुके हैं। अब हमको छांटना क्या है, परिमेय संख्या। अब देखिए ये भी जो डॉट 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 बड़ी दूर तक लगा है, ठीक, यानी ये क्या है अपरिमेय, जिससे क्या होता है किसी संख्या से भाग देते हैं तो जब निश्चित नहीं होता है, यानी ये वाली संख्या जैसे जीरो पॉइंट तीन चार, जीरो पॉइंट तीन चार, डबल जीरो तीन चार, ट्रिपल जीरो तीन चार और फिर डॉट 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 लगा है, यानी ये क्या है अपरिमेय संख्या है, ठीक। अब इसकी बात करें, इसका वर्गमूल आ जाएगा यानी एक, तो ये हमारी परिमेय संख्या है। और ये भी देखिए बाईस बटे सात अगर रखते हैं यहाँ पर हम, ठीक, और प्लस चार लिखा है, इसका मतलब ये हमारी क्या संख्या हो जाएगी, परिमेय संख्या हो जाएगी।
नंबर चार समझते हैं, निम्नलिखित में परिमेय और अपरिमेय संख्याएं छाटिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं परिमेय की, ठीक। परिमेय संख्याएं कौन कौन सी हैं? तो देखिए चार माइनस रूट तीन ये अपरिमेय संख्या है, ठीक, परिमेय और अपरिमेय, क्योंकि हमको कई बार सिद्ध करना आया है। सिद्ध कीजिए कि रूट चार माइनस तीन मतलब चार माइनस रूट तीन अपरिमेय संख्या है, यानी ये हमारी क्या संख्या है, अपरिमेय संख्या है, चार माइनस रूट तीन। फिर बात करते हैं रूट सात बटे दो, ये भी हमारी अपरिमेय है, क्यों? क्योंकि ये हमारा अपरिमेय है बटे यानी दो, ठीक। अब देखते हैं इसको समझिए, पाँच माइनस चार ये हमारी परिमेय संख्या है, क्यों? इसलिए देखते हैं पाँच माइनस रूट चार, क्योंकि पाँच का तो मान पूर्ण है और ये जो चार है, चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, यानी पाँच में से दो गया बचा तीन, जो कि हमारी परिमेय है। अब इसको भी समझिए, देखिए जीरो पॉइंट जीरो एक पॉइंट हटाएंगे, वर्गमूल में लगा है तो एक के बाद कितने जीरो, दो जीरो, यानी एक बटे सौ वर्गमूल में निकाला है तो इसका निकल कर आ जाएगा एक बटे दस, यानी ये हमारी परिमेय संख्या है। यानी हम कह सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो एक ये परिमेय संख्या, ये परिमेय, और ये दोनों क्या है, अपरिमेय संख्या है। फिर कह रहा है क्वेश्चन नंबर पाँच, रूट दो, रूट तीन, रूट नौ, रूट पंद्रह में परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो परिमेय संख्या सिर्फ हमारी ये है, ठीक। आंसर लिख देंगे रूट नौ, क्यों? क्योंकि इसका वर्गमूल आ जाएगा हमारा तीन, और रूट दो, रूट तीन, रूट पंद्रह क्या है, अपरिमेय संख्या है। फिर बात कर रहा है रूट सात, रूट ग्यारह, रूट सोलह, रूट उन्नीस, रूट तेईस में परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए परिमेय संख्या ये वाली है, क्योंकि इसका वर्गमूल निकल जाएगा, यानी आंसर आ जाएगा रूट सोलह, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नंबर सात कह रहा है रूट चार, रूट तीन, रूट पाँच, रूट नौ, रूट सोलह में परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो परिमेय संख्याएं की अगर हम बात करें तो ये चार रूट, यानी ये भी हमारा क्या है, परिमेय संख्या, क्यों? क्योंकि इसका वर्गमूल हो जाएगा दो। फिर देखते हैं रूट नौ, रूट नौ का वर्गमूल तीन, फिर रूट सोलह, ये हमारे आंसर हो जाएंगे, ये हमारी परिमेय संख्याएं हैं, क्योंकि रूट सोलह का वर्गमूल होता है, यानी सोलह का वर्गमूल होता है चार। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है परिमेय संख्या छांट कर लिखिए, तो परिमेय संख्या है हमारी सिर्फ, और देखिए ये अपरिमेय है, ये अपरिमेय, ये अपरिमेय, ये हमारी परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि ये वर्गमूल का निशान लगा है, तो चार बटे नौ का वर्गमूल अगर हम निकालें तो आ जाएगा दो बटे तीन। अब बात करते हैं ये समझिए, अगर पॉइंट ना लगा होता तब ये हमारा क्या होता, वर्गमूल निकल जाता और ये हमारी परिमेय संख्या हो जाती। लेकिन अब इस, इस स्थिति में देखिए पॉइंट नौ, इसको पॉइंट हटाएंगे नीचे दस, तो नौ का वर्गमूल तो बाहर आ जाएगा तीन, और ये अंडर रूट में दस रह जाएगा, इसलिए ये अपरिमेय है। अगर यहाँ पर जीरो लगा होता पॉइंट जीरो नौ, तब हमारा पॉइंट के बाद दो संख्या हो जाती, तो ये हमारा पूर्ण पूर्ण आ जाता, ठीक। इसका मतलब ये हमारी क्या है, अपरिमेय, केवल परिमेय संख्या यही है हमारी, ठीक। रूट सौ सात भी परिमेय अपरिमेय है, ये अपरिमेय है। अब बात करते हैं, बताइए कि निम्नलिखित संख्याओं में कौन कौन संख्याएं परिमेय और कौन संख्याएं अपरिमेय है। तो अगर हम बात करें ये संख्या, तो ये हमारी क्या है, ये हमारी अपरिमेय है, ठीक।
अपरिमेय। ये कैसी है? परिमेय, क्योंकि इसका वर्गमूल अगर हम निकालें तो पूर्ण संख्या आ जाएगी, यानी रूट पन, यानी पंद्रह आ जाएगा, ये पंद्रह का इसका पंद्रह वर्गमूल होता है। तो ये हमारी कैसी है? परिमेय, ठीक। अब देखिए इसको, ये भी हमारी परिमेय है, क्योंकि जब पॉइंट हटाएंगे तो बटे में लिख देंगे एक दो तीन चार जीरो लगा देंगे। ये भी समझिए परिमेय, क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं सात पॉइंट चार सात आठ के ऊपर बार। अगर इसको हम चेंज करते हैं तो शायद हमारा आ जाएगा चार सौ इकहत्तर बटे नौ नौ नौ, शायद, ठीक, इतना आएगा अगर हल करेंगे। अब देखिए इसको समझिए, यानी ये हमारी क्या है? परिमेय है, ठीक। अब देखिए इसको समझते हैं, या फिर आ जाएगा यहाँ पर शायद इतना होगा, ठीक। अब क्लियर नहीं है, फिलहाल ये, ये क्लियर है कि परिमेय है। अब देखिए इसको समझिए, ये हमारा अपरिमेय है, क्यों? क्योंकि देखिए ये हमारा अपरिमेय है, क्योंकि इसमें जो है एक पॉइंट एक जीरो या जैसे इसमें रिपीट हो रहा है चार सात आठ चार सात आठ, लेकिन इसमें रिपीट नहीं हो रहा, एक जीरो है, फिर एक डबल जीरो है, फिर एक ट्रिपल जीरो है, यानी ये हमारी अपरिमेय है। दस कह रहा है दो रूट सात बटे रूट ग्यारह के हर का परिमेयकरण कीजिए। तो देखिए समझिए, दो रूट सात और बटे रूट ग्यारह, तो हमेशा हर का ही परिमेयकरण किया जाता है, तो रूट ग्यारह से ऊपर नीचे गुणा कराते हैं, ठीक। अब देखिए इसको समझिए, तो ऊपर आ जाएगा दो रूट सात और रूट ग्यारह की गुणा करेंगे तो रूट सतहत्तर आ जाएगा, और नीचे प्योर संख्या आ जाएगी ग्यारह और ग्यारह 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 में एक सौ इक्कीस होता है, और उसका वर्गमूल ग्यारह होता है, यानी दो बटे ग्यारह और रूट सतहत्तर। फिर बात करते हैं कि हर का परिमेयकरण कीजिए, फिर हल कर दीजिए कर दीजिए। अब देखिए समझिए, पाँच प्लस रूट तीन और नीचे लिखा है पाँच माइनस रूट तीन, तो ये माइनस लगा है तो प्लस वाले से गुणा करेंगे, यानी पाँच प्लस रूट तीन ऊपर नीचे, ठीक, सेम संख्या से ऊपर नीचे गुणा करते हैं। अब देखिए इसका हो जाएगा पाँच प्लस रूट तीन, पाँच प्लस रूट तीन, तो ये हो जाएगा पाँच प्लस रूट पाँच प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर, और नीचे समझिए A plus B A minus B, तो ये होता है सूत्र A square minus B square. अब देखिए इसका जब हम खोलेंगे तो ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी A square plus B square plus two A B, ठीक, बटे में समझिए रूट पाँच का स्क्वायर होता है पाँच और रूट तीन का स्क्वायर होता है सिर्फ तीन। अब देखिए इसको समझिए, ये आ जाएगा पाँच, ये आ जाएगा तीन, यानी टोटल अगर हम बात करें तो आठ हो जाएगा, ये आ जाएगा पाँच, ये आ जाएगा तीन, आठ आ गया, प्लस दो रूट पंद्रह, बट्टे में आ गया दो, तो इसमें अगर दो कॉमन ले लें, देखिए पाँच और तीन कितना होता है आठ, अब देखिए दो कॉमन ले लें तो बचा चार प्लस रूट पंद्रह बटे में दो, ये गया कट, तो आंसर आ गया हमारा चार प्लस रूट पंद्रह, ये हमारा आंसर हो जाएगा। कह रहा है रूट पाँच माइनस दो, रूट पाँच प्लस दो, रूट पाँच प्लस दो, रूट पाँच माइनस दो, तो इसका जब हर बराबर करेंगे तो इसकी इसमें गुणा कर देंगे, इसकी इसमें गुणा कर देंगे। तो अच्छे से समझिए, रूट पाँच माइनस दो का होल स्क्वायर हो जाएगा, इसकी जब गुणा हुई, माइनस रूट पाँच प्लस दो का होल स्क्वायर बटे A plus B A minus B, यानी दोनों ब्रैकेट हो जाएंगे, ए रूट पाँच प्लस दो और अगले ब्रैकेट में आ गया रूट पाँच माइनस दो। अब देखिए इसको जब ब्रैकेट खोलेंगे तो ये आ जाएगा A square minus B square, sorry plus B square, A square plus B square minus two A B, यानी दो दूना चार रूट पाँच ब्रैकेट बंद, माइनस यहाँ पर समझिए A square plus B square plus two A B, यानी चार रूट पाँच ब्रैकेट बंद, बटे में समझिए A plus B A minus B, यानी A square minus B square. ठीक, अब देखिए इसको जब हम हल करेंगे तो ये आ जाएगा रूट पाँच का स्क्वायर पाँच और दो का स्क्वायर चार, ठीक, यानी पाँच और चार कितना हो गया नौ, प्लस सॉरी प्लस नहीं माइनस चार रूट पाँच ब्रैकेट बंद, फिर माइनस का निशान लगाया, यहाँ पर भी समझिए रूट पाँच का स्क्वायर पाँच आएगा और दो का स्क्वायर आएगा चार, तो ये हो जाएगा पाँच चार नौ प्लस चार रूट पाँच बटे में समझिए पाँच का स्क्वायर पाँच, रूट पाँच का स्क्वायर पाँच और दो का स्क्वायर आ जाएगा चार। अब देखिए नौ माइनस चार रूट पाँच, अब माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे तो आ जाएगा माइनस का नौ और ये हो जाएगा माइनस का चार रूट पाँच बटे में समझिए पाँच में से चार गया एक, यानी एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये नौ से नौ कट गया, माइनस का चार रूट पाँच माइनस का चार रूट पाँच, ये हो गया माइनस का आठ रूट पाँच, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं तेरह नंबर सवाल की, रूट तीन प्लस रूट सात का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B, इसका स्क्वायर आएगा तीन, इसका स्क्वायर आएगा सात और ये हो जाएगा दो रूट इक्कीस। तो तीन और सात कितना होता है दस प्लस दो रूट इक्कीस। कॉमन लेना चाहें तो लिख सकते हैं दो कॉमन लेकर पाँच प्लस रूट इक्कीस, लेकिन कोई मतलब नहीं हमारा आंसर, ये भी हम लिख सकते हैं।
लिखा है बासठ बटे पच्चीस की घात माइनस एक बटे माइनस तीन बटे दो। तो देखिए अगर बासठ ना होता, चौंसठ होता तो हमको थोड़ा आसान होता, यानी बासठ का ना तो हम वर्गमूल निकाल सकते हैं ना तो घनमूल निकाल सकते हैं। तो इसको देखिए कैसे हल करेंगे, तो अच्छे से समझिए। ये जो माइनस की घात एक बटे माइनस तीन बटे दो है, ये जो घात है, तो ये ये तो है नहीं कि सिर्फ बासठ के ऊपर है, दोनों के ऊपर है। तो अगर हम इसको अलग अलग लिखना चाहें तो देखिए कैसे लिखेंगे, बासठ की घात माइनस तीन बटे दो बटे पच्चीस की घात माइनस का तीन बटे दो, ठीक। अब देखिए इसको इस प्रकार से कैसे हल करेंगे, तो ये बासठ की घात जो लिखा है माइनस तीन बटे दो, इसको ऐसे लिखा रहने दें। फिर देखते हैं क्या करेंगे, पच्चीस लिखा है तो पच्चीस को लिख सकते हैं पाँच की घात दो माइनस तीन बटे दो, ठीक। अब देखिए बासठ की घात माइनस का तीन बटे दो ऐसे लिखा रहने दें। अब देखिए यहाँ पर घातों की गुणा होती है तो समझिए पाँच की घात दो और माइनस तीन बटे दो, ये दो से दो गया कट, यानी कितना बचा माइनस पाँच की घात माइनस तीन, पाँच की घात माइनस तीन, ठीक। अब देखिए अच्छे से समझिए, ये बटे में है, अगर ये ऊपर आना चाहे तो ये घात प्लस की हो जाएगी, पाँच की घात प्लस की तीन हो जाएगी, गुणे बासठ की घात माइनस तीन बटे दो, ठीक। अब देखिए ये हो जाएगा पाँच की घात, यानी ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस गुणे बासठ की घात माइनस तीन बटे दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। कीजिए चौंसठ की घात एक बटे दो, तो इसको अच्छे से समझिए, इसको हम लिखेंगे चौंसठ को लिख सकते हैं आठ की घात दो, ये हो, ये हो गया चौंसठ, और बाहर लिखा एक बटे दो। अब घातों की जब गुणा होगी तो ये दो से दो जाएगा कट, हमारा आठ आ जाएगा आंसर। यहाँ पर समझिए बत्तीस, यानी दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस, यानी बत्तीस को हम लिख सकते हैं दो की घात पाँच, ये हमारा लिखा है बत्तीस, और फिर बाहर लिखेंगे एक बट्टे पाँच। अब घातों की जब गुणा होगी तो पाँच से पाँच जाएगा कट, हमारा दो आ जाएगा आंसर। फिर आ जाते हैं एक सौ पच्चीस, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यानी इसको हम लिख सकते हैं पाँच की घात तीन और बाहर लिखा है एक बटे तीन, तो ये घातों की जब गुणा होगी तीन गुणे एक बटे तीन, तो तीन से तीन जाएगा कट, आंसर आ जाएगा हमारा पाँच। अब बात करते हैं सोलह नंबर सवाल, नौ की घात तीन बटे दो। अब देखिए इसको समझिए, नौ जैसे लिखा है तो नौ को हम लिख सकते हैं तीन की घात दो और घात है तीन बटे दो। अब देखिए जब घातों की गुणा करेंगे तो ये दो से दो जाएगा कट, तो आ जाएगा हमारा तीन की घात तीन, और तीन की घात तीन कितना होता है, तीन तीन नौ त्रुक सत्ताईस हमारा आंसर। फिर देखते हैं बत्तीस, बत्तीस देखिए यहाँ पर सेम लिखा था, तो बत्तीस को हम लिख सकते हैं दो की घात पाँच, ठीक? फिर घात कितनी लिखी? दो की घात पाँच। अब देखिए घातों की जब गुणा होगी तो पाँच से पाँच जाएगा कट, सिर्फ बचेगा दो, यानी दो की घात दो कितना होता है? चार। यहाँ पर समझिए सोलह, तो सोलह को हम लिख सकते हैं दो की घात चार, और बाहर कितना लिखा है? तीन बटे चार। घातों की जब गुणा होगी तो चार से चार जाएगा कट, यानी आ गया दो की घात तीन, यानी दो की घात दो दूना चार दूनी आठ हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर समझिए सेम उसी प्रकार से थोड़ा चेंज है, वो क्या चेंज है? देखिए पच्चीस, एक सौ पच्चीस को ले सकते हैं हम पाँच की घात तीन, पाँच की घात तीन, और बाहर लिखा है एक बटे तीन भी माइनस का। तो देखिए घात ये तीन से तीन जाएगी कट, पाँच की घात आ गया माइनस का एक। अगर इसको हम पलट दें यानी एक बटे पाँच लिख दें तो ये घात हमारी प्लस की एक हो जाएगी, यानी ये लिखा नहीं जाता है, कह सकते हैं एक बटे पाँच हमारा आंसर आ गया। सरल कीजिए तो पहला पॉइंट है दो की घात दो बटे तीन इंटू दो की घात एक बटे पाँच। तो देखिए जब हमारा आधार समान होता है तो घातें क्या हो जाती हैं? जुड़ जाती हैं, यानी दो बटे तीन प्लस एक बटे पाँच। तो देखिए आप समझिए दो, अब इसमें हर बराबर करेंगे तो इसमें पाँच से गुणा करेंगे यानी कितना हो गया दस, और इसमें तीन से गुणा करेंगे तीन, बटे में कितना आ गया पंद्रह। अच्छे से समझिए, पाँच दूनी दस, तीन एकम तीन बटे पंद्रह, यानी दो की घात आ गया दस और तीन, तेरह बटे पंद्रह, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर समझिए ये जो सात है घात के रूप में एक के ऊपर भी है और इसके ऊपर भी है, तो ऊपर जब हम लिखेंगे एक की घात सात और ये तीन की घात तीन लिखा है और ऊपर भी सात अलग अलग लिख दिया, तो एक की घात सात ये तो एक ही आएगा और ये हो जाएगा तीन की घात इक्कीस, कितना हो जाएगा तीन की घात इक्कीस, ठीक, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर समझिए गुणा में घातें क्या होती हैं, अगर आधार समान हो तो गुणा में घातें जुड़ती हैं, और भाग में अगर आधार समान है तो घातें क्या होती हैं घटती हैं, यानी हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं ग्यारह की घात एक बटे दो माइनस एक बटे चार। तो लिखेंगे ग्यारह की घात हर बराबर करेंगे तो इसमें दो से गुणा करेंगे यानी दो, दो से दो एक कम दो माइनस एक बटे चार, यानी ये आ गया ग्यारह की घात दो में से एक गया एक बटे चार, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक, ग्यारह की घात एक बटे चार। अब देखते हैं हम बात करते हैं पॉइंट चौथा, सात की घात एक बटे दो और पॉइंट आठ की घात दो। जब आधार समान होता है तो गुणा में घातें जुड़ती हैं, और जब घात समान होता है तो घात को हम सेम टू सेम लिख देते हैं, और जो अगर हमको गुणा करना है तो गुणा कर देते हैं, भाग करना है तो भाग कर देते हैं। तो सतवट छप्पन, यानी छप्पन की घात एक बटे दो हमारा आंसर आ जाएगा। Exercise one J the end. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।